So guys, TDA में हम सो लोग खेलते हैं लेकिन यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है हम लोग हार जाते हैं या फिर कभी-कभी हम लोग जीट जाते हैं लेकिन आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी ड्रिल्स और ऐसी टिप्स शेर करने वालो जो कि आप यूज़ करके काफी एची तरह से TDA में कैसे करेक्ट करना है उसके बारे में बताऊंगा और क्या ड्रिल्स यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा या फिर कोई भी TD match केलते हैं वो यह कि आपने कभी भी 40 bullets का या फिर long spray यहां पे नहीं करना है आपने easily damage दो अंदरा वाली चीज़ को यहां पे use करना है और आपने क्या करना है थोड़ी सी bullet connect करनी है या फिर आपको पर bullet try करेगा तो connect करने की देन उसके बाद आपने क्या करना फिर से आपने उठके उसको थोड़ा सा damage देना फिर से बाट जाना फिर से उठके थोड़ा सा damage देना इस तरह क्या होगा आपकी जो है वो काफी ज़दा fast लगेगे reflexes और आपको head trace करना काफी ज़दा मुश्किल हो जाएगा सामने वाले बंदे के लिए लेकिन अगर आप आपको वीडियो में दिख रहा होगा कि जैसे मैं सामने वाले बंदे के एंगल में जा रहा हो वो cover की तरफ जा रहा है और में उसकी तरफ जाते जा रहा हूँ जिससे हो रहा कि है वो अपना आप तो cover के अंदर कर रहा है protect लेकिन मैं अपनी body को expose करते विए उसके सामने जा ताकि आप लोग अपनी body को cover के अंदर protect कर रहे हो और सामने वाला आपके angle में आ रहा है और अपनी body को expose करते जा रहे है आप वीडियो में देख सकते हो कि किस तरह से मैं इस चीज को use कर रहा है अगर आपको इसकी training करनी है लेकिन सामने वाले बंदे के angle में नहीं जाना जब वो cover की तरफ जा रहा है आपको पता भी होता है उसकी position यहाँ पर लेकिन आप लोग open में जाते है और सामने वाला बंदा आपको easily मार देता है यहाँ पर आपकी गलती के होती है या फिर left side से वो आपको मार सकता है यहाँ पर क्या होगा आपने दो position को क्या करना है confirm कर लेना कि एक तो या तो right side साइगा या left side साइगा यहाँ पर आपने zigzag movement करते हुए जाना है और आपको ready रहना है कि आपके दिमाग में इतना होना चाहिए head connect कर दोगे और सामने वाले की HP एकदम से low हो जाए कि जैसे आप उसको head connect कर दोगे या फिर bullets connect कर दोगे यह तीन चीज़े इतना जादा help करने वाली है आपको TDM के अंदर खासकर one versus one के अंदर वहाँ पर सब की इज़त दावों पर लगी होती है यहाँ पर इस चीज़ को अगर आप apply करोगे एकदम correctly जैसे मैंने बताया तो आप कही नगी TDM में काफी जादा games जीतने वाले हो आप इस चीज़ को try कर सकते हो और थोड़ी सी training करने है देना आप जाके किसी भी wall के पीछे इस चीज़ को training कर सकते हो या पर डेली आप TDMs खेलते हो उसके अंदर जाके भी आप इस चीज़ को try कर सकते हो so guys make sure करना कि वीडियो को like करतो अगर आपको थोड़ी सी भी informative लगी हो या फिर पसंद आई हो वीडियो so guys में विल तो आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye and peace out और एक और चीज़ की channel को subscribe कर देना